करीब 45 साल के बाद रामपुर के नवाब खानदान की 5 संपत्तियों का मूल्यांकन पूरा हो गया है। इन चल अचल संपत्तियों की कुल कीमत 26.25 अरब रुपए आंकी गई है। मूल्यांकन रिपोर्ट कोर्ट में दाखिल की जा चुकी है। अब इस संपत्ति का बंटवारा शरीयत के हिसाब से न सिर्फ रामपुर बल्कि जर्मन से लेकर कैलिफोर्निया तक रह रहे नवाब रामपुर के 16 वारिसों में होगा। दरअसल रामपुर में नवाब खानदान की संपत्ति को लेकर परिवार में लंबे समय से विवाद चल रहा था। इसे लेकर साल 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया। इसी आधार पर यह संपत्ति स्वर्गीय मुर्तजी अली खां की बेटी निखत बी, बेटे मुराद मियां और दूसरे पक्ष के स्वर्गीय मिक्की मियां की पत्नी पूर्व सांसद बेगम नूर बानो, उनके बेटे नवाज मियां और बेटियों समेत कुल 16 लोगों में बंटनी है। खानदान के लोग रामपुर, कैलिफोर्निया, महाराष्ट्र, जर्मन में रहते हैं तो कुछ लोग दिल्ली और लखनऊ में भी रहते हैं। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर जिला जज की ओर से एडवोकेट कमिश्नर ने महीनों के सर्वे के बाद मूल्यांकन रिपोर्ट समय समय पर कोर्ट में दाखिल की। सबसे बड़ी संपत्ति कोठी खास बाग थी, जिसकी मूल्यांकन रिपोर्ट भी एडवोकेट कमिश्नर ने कोर्ट में 20 नवंबर को दाखिल कर दी। अलग अलग दाखिल इन रिपोर्ट के अनुसार कुल संपत्ति 26.25 अरब की है। वहीं एडवोकेट कमिश्नर अरुण प्रकाश सक्सेना ने बताया कि संपत्ति की मूल्यांकन रिपोर्ट कोर्ट में दाखिल की जा चुकी है। अदालत ने 23 नवंबर को सभी पक्षों को बुलाया है। वह अपनी बात अदालत में रख सकते हैं। किसी को कोई आपत्ति हो तो आपत्ति दाखिल कर सकते हैं। चलिए जानते हैं नवाब रामपुर की संपत्ति कहां और कितने की है। आपको बता दें, नवाब खानदान में संपत्ति के बंटवारे को लेकर 1974 में मुकदमेबाजी शुरू हुई थी। नवाब राज अली खां की मौत के बाद उनके बड़े बेटे नवाब मुर्तजा अली खां संपत्ति पर कब्जाई हो गए थे। इसे लेकर राज अली खां के छोटे बेटे मिक्की मियां और अन्य बेटे व बेटियों ने कोर्ट में मुकदमा दायर कर दिया। इस संपत्ति पर 18 लोगों ने दावा जताया था, जिसमें 2 की मौत हो चुकी है। इन दोनों का कोई भी वारिस नहीं है, जिसके चलते अब यह संपत्ति सिर्फ 16 लोगों में ही बंटनी है। News desk.